आज एक अलग ही खुशी मैसूस कर रहा हूँ, शायद ऐसी खुशी बहुत रहरों के जिनुपे हैं, जब तन मन खुश्यों से भर गया हो, और व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी गटना गरती हैं, कि वो बेसबरी हावी हो जाती है, इस बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है, इतनी बेसबरी, मैं साथ आफ्रीका में था, फिर ग्रीज का कारकम था, तो वहाँ चला गया, लेकिन मेरा मन पूरी तरह आपके साथ ही लगा हुआ था, लेकिन कभी के भी लगता है कि मैं आप लोगों को साथ अन्याय कर देता हूं, बेसबरी मेरी और मुसीवत आपकी इतरी सभेरे सभेरे आप सभी को, और इतना ओर टाइम, लेकिन बस मन कर रहा था जाओं, आपको नमन करो, आपको दिक्कत ही होगी, लेकिन मैं, भारत में आते ही, जल्द से जल्द आपके दर्शन करना चाहता था, आप सब को सेलिट करना चाहता था, सेलिट्स आपके परिश्ण को, सेलिट्स आपके धैरिय को, सेलिट्स आपकी लगन को, सेलिट्स आपकी जीवर्ता को, सेलिट्स आपके जदिबे को, आप देश को जिस उन्चाई पर लेकर गए हैं, ये कोई साधारन सफलका नहीं है, ये अनन्त अंतरिक्ष में भारत के वेज्ञानिक सामर्थ का संखनाद है, अंदमुई अडिया, इंडिया, इंडिया ग्मून् एंडियी अंदमॉनुई अवर नेशनल प्राइट प्रेस अन दे मून हम वहां पहुचे जहां कोई नहीं पहुचा था हमने वह किया जो पहले कभी किसी ने नहीं किया था कि यह आज का भारत है कि निर्भिक भारत कि जुजारू भारत यह वो भारत है जो नया सोचता है नए तरीके से सोचता है जो डार्क जोन में जाकर भी दुनिया में रोशनी की किरन फैला देता है 21 सदी में यही भारत दुनिया की बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान करेगा मेरी आंखों के सामने 23 अगस का वो दिन वो एक एक सेकंड बार बार घुम रहा है कि जब कि तच्डाउन कंफर्म हुआ तो जिस तरह यहां इसरो सेंटर में कि फुरे देश में लोग उचल पड़े वो द्रश्य कौन भूल सकता है कुछ मृतियां अमर हो जाती है वो पल अमर हो गया वो पल इस सदी के सबसे प्रेरणा दाईक्षणों में से एक है हर भारतियों को लग रहा था कि विजय उसकी अपनी है खुद महसूस करता था हर भारतियों को लग रहा था कि जैसे वो खुद एक बड़े एक्जाम में पास हो गया है आज भी बढ़ाईया दी जा रही है संदे से दी जा रहे हैं और यह सब मुम्किन बनाया है आप सब ने हैं आप ने हैं कि देश के मेरे वेग्यानिकों ने यह मुम्किन बनाया है कि मैं आप सब का कि जितना गुर्णगान करूं कि वो कम है मैं आपकी जितनी सराना करूं वो कम है स्वाथियों मैंने वो फोटो देखी जिसमें हमारे मून लेंडर ने अंगत की तरफ चंद्रमा पर मजबूती से अपना पैर जमाया हुआ है एक तरफ दिक्रम का विश्वास है तो दूसरी तरफ प्रज्ञान का पराक्रम है हमारा प्रज्ञान लगातार चंद्रमा पर अपने पद्चिन्न छोड़ रहा है अलग-अलग कैमरों से ली गई जो तस्वीरे अभी रिलीज हुई और मुझे देखने का स्वागी मिला वो अधूत है मानव सभ्यता में पहली बार धर्टी के लाखों साल के इतिहास में पहली बार उस्थान की तस्वीर मानव अपनी आँखों से देख रहा है और यह तस्वीर दुनिया को दिखाने का काम भारत ने किया है आप सभी वेज्ञानिकों ने किया है आज पूरी दुनिया भारत की साइंटिफिक स्पिरिट का हमारी टेक्नोलोजी का और हमारे साइंटिफिक टेंप्रमेंट का लोहा मान चुकी है चंद्रयान महावियान सिर्फ भारत की नहीं बलकि पूरी मानवता की सफलता है हमारा मिशन जिजक छेत्र को एक्स्प्लोर करेगा उससे सभी देशों के लिए मून मिशन्स के नए रास्ते खुलेंगे यह चांद के रहश्य को तो खोलेगा ही साथ ही धरती की चुनोतियों के समाधान में भी मदद करेगा आपकी इस सफलता के लिए मैं एक बार फीर सभी वज्यानिकों को टेक्निशियंस इंजीनियर्स और चंद्रियान महाभियान से जुड़े सभी सदश्यों को बदाई देता हूं मेरे परिवार जनों आप जानते हैं कि स्पेस मीशन्स के तच्डाउन पॉइंट को एक नाम दिये जाने की बेज्ञानिक परंपरा है चंद्रमा के जिस हिस्चे पर हमारा चंद्रयान उत्रा है भारत ने उस थान के भी नामकरण का फैसला लिया है जिस्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लेंडर उत्रा है अब उस पॉइंट को अब उस पॉइंट को शीव शक्ति के नाम से जाना जाएगा शीव में मानवता के कल्यान का संकल्प समाहित है और शक्ति से हमें उन संकल्पों को पूरा करने का सामर्थ मिलता है चंद्रमा का शीव शक्ति पॉइंट हिमालय से कन्या कुमारी से जुड़े होने का बोथ कराता है हमारे रुश्यों ने कहा है ये न ये न करमान्य पसो मनिश्यों यज्ये कुणवंती विद्धेशु धी रहा यत्पुर्व यक्षमंतह प्रजानाम तन्मे मनह सिवसंकल्पमास्तु अर्थात जिस मन से हम करतव्य कर्म करते है विचार और विज्ञान को गती देते हैं और जो सब के भीतर मौजूद है वो मन शूप और कल्यानकारी संकल्पों से जुड़े मन के इन सुप संकल्पों को पूरा करने के लिए शक्ति का अचिर्वाद अनिवारी है और यह शक्ति हमारी नारी शक्ति है हमारी माताएं बेहने हैं हमारी यहां कहा गया है स्रुष्टी स्थिती विनाशाना शक्ति भूते सनातनी अर्थात निर्मान से प्रले तक पूरी स्रुष्टी का आधार नारी शक्ति ही है आप समने देखा है चंद्रयान थ्री में देश ने हमारी महिला बैज्यानिकों ने देश की नारी शक्ति ने कितनी बड़ी भूमी का निभाई है चंद्रमा का शिव शक्ति पॉइंट सद्यों तक भारत के इस वैज्यानिक और दाथनिक चिंतन का साक्षी बनेगा यह शिव शक्ति पॉइंट आने वाली पीडियों को प्रेणा देगा कि हमें विज्ञान का उप्योग मानवता के कल्यान के लिए ही करना है मानवता का कल्यान यही हमारा सुप्रीम कमिट्मेंट है साथियों एक और नामकरण काफी समय से लंबीत है चार साल पहले जब चंद्रियान टू चंद्रमा के पास तक पहुंचा था जहां उसके पदचिन पड़े थे तब यह प्रस्ताव था कि उस थान का नाम तैक किया जाए लेकिन उन परिस्तितियों में निर्णय लेने के स्थान पर हमने प्रान लिया कि जब चंद्रयान थ्री सफलता पुर्वक चांद पर पहुंचेगा तब हम दोनों पॉइंट का नाम एक साथ रखेंगे और आज मुझे लगता है कि जब हर गर तिरंगा है जब हर मन तिरंगा है और चांद पर भी तिरंगा है तो तिरंगा के सिवाए चंद्रयान तू से जुड़े उस्थान को और क्या नाम दिया जा सकता है इसलिए चंद्रमा के जुष्थान पर चंद्रयान तू ने अपने पदचिन्न छोड़े हैं वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा यह तिरंगा पॉइंट भारत के हर प्रयास की प्रेरणा बनेगा यह तिरंगा पॉइंट हमें सीख देगा कि कोई भी विफलता आखरी नहीं होती अगर द्रण इच्छा शक्ति हो तो सफलता मिलकर के ही रहती है यानि मैं फिर दौरा रहा हूं चंद्रयान टू के प्रद्चिन जहां है वो स्थान आज से तिरंगा पॉइंट कहलाएगा और जहां पर चंद्रायान 3 का मुन लेंडर पहुचा है वो स्थान आज से शीव शक्ति पॉइंट कहलाएगा साथियों आज भारत दुनिया का चौथा ऐसा देश बन चुका है जिसने चंद्रमा की सत्व को छूआ है यह सभलता तब और अधिक बड़ी हो जाती है जब हम यह देखते हैं कि भारत ने अपनी यात्रा कहां से शुरू की थी एक समय था जब भारत के पास जरूरी तकनीक नहीं थी सयोग भी नहीं था हमारी गिंती थार्ड बर यानि थार्ड रो में खड़े देशों में होती थी थार्ड बर थार्ड रो में खड़े हुए लोगों में होती थी वहां से निकल कर आज भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थेववस्ता बना है आज प्रेड से लेकर टेकनोलोजी तक भारत की गिंती पहली पंग्ती एनि फर्स्ट रो में खड़े देशों में हो रही है यानि थार्ड रो से फर्स्ट रो तक इस यात्रा में इस रो इस रो जैसी संस्थानों की बहुत बड़ी भूमिका रही है आपने आज मेकिन इंडिया को चांद तक पहुचा दिया है मेरे परिवार जनों मैं आज आपके बीच आकर विशेश तोर पर देश वास्यों को आपकी महनत के बारे में बताना चाहता हूं जो मैं बाते बता रहा हूं वो आपके लिए नहीं नहीं है लेकिन आपने जो किया है जो साधना किया है वो देश वास्यों को भी पता होना चाहिए भारत के दक्षिन हिस्से से चंद्रमा के दक्षिनी दुरू तक चंद्रयान की यह यात्रा आसान नहीं थी मून लेंडर की सौफ लेंडिंग सुनिश्चित करने के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने इस्ट्रों की रिसर्श फैसिलिटी में कि आर्टिफिशल मून तक बना डाला इस आर्टिफिशल मून पर विक्रम लेंडर को अलग-अलग तरीके से सर्फेस पर उतार कर उसका टेस्क किया गया था अब इतने सारे एक्जाम देकर हमारा मून लेंडर वहां गया है तो उसे सक्सेस मिलनी ही मिलनी थी साथ्यों आज जब मैं देखता हूं कि भारत की युवापीडी साइंस को लेकर स्पेस को लेकर इनोवेशन को लेकर इतनी एनर्जी से भरी हुई है तो उसके पीछे हमारे ऐसे ही स्पेस मिशन्स की सफलता है मंगलायन की सफलता ने चंद्रयान की सफलता ने गगनियान की तैयारी ने देश की युवापीडी को एक नया मिजाद दे दिया है आज भारत के छोटे छोटे बच्चों की जुबान पर चंद्रयान का नाम है आज भारत का हर बच्चा आप वैज्ञानिकों में अपना भविश्य देख रहा है इसलिए आपकी उपलब्दी सिर्फ ये नहीं है कि आपने चांद पर तिरंगा लहराया लेकिन आपने एक और बड़ी उपलब्दी हासिल की है और वो उपलब्दी है भारत की पूरी की पूरी पीड़ी को जागरत करने की उसे नई उर्जा देने की आपने एक पूरी पीड़ी पर अपनी सफलता की गहरी चाप छोड़ी है आप से कोई भी बच्चा रात में जब चंद्रमा को देखेगा तो उसको विश्वास होगा कि जिस होसले से मेरा देश चांद पर पहुंचा है वही होसला वही जजबा उस बच्चे के भीतर भी है उस युवा के भीतर भी है आज आपने भारत के बच्चों में आकांख शाओं के जो बीज बोए हैं कल वो वट वृक्ष बनेंगे और विट्सिज भारत की नीव बनेंगे हमारी युवा पीडी को निरंतर प्रणिना मिलती रहे इसके लिए एक और निर्णे लिया गया है 23 अगस को जब भारत में चंद्रमा पर तिरंगा फैराया उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस दे के रुप में मनाया जाएगा जब हर बार नेशनल स्पेस डे साइन्स टेक्नलोजी और इनोवेशन की स्पिरिट को सेलिब्रेट करेगा हमें हमेशा हमेशा के लिए प्रेरित करता रहेगा मेरे परिवार जनों आप भी जानते हैं कि स्पेस सेक्टर का जो सामर्त है वो सेटलाइट लॉंच करने या आंतरीक्स की खोच से कहीं ज्यादा बड़ा है स्पेस सेक्टर की एक बहुत बड़ी ताकत है जो मैं देखता हूं वो है इस अफ लिविंग और इस अफ गवर्ननस आज देश में स्पेस एप्लिकेशन को गवर्ननस के हर पहलू से जोडने के दिशा में बहुत बड़ा काम हुआ है आप लोगों ने जब मुझे प्रधान मंत्री के रूप में काम करदाई तो दिया तो प्रधान मंत्री बनने के बाद मैंने भारत सरकार के जॉइंट सेक्रेटरी लिवल के ऑफिसर्स की स्पेश साइंटिस्ट के साथ एक वर्क्शॉप करवाई थी और इसका मक्सद ये था कि गवर्ननस में शाशन व्यवस्ता में ट्रांस्परंसी लाने में स्पेश सेक्टर की ताकत का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल कैसे करें तब कीरण जी शायद हम लोगों के साथ काम करते थे इसी का नतीजा था जब देश ने स्वच्छ भारत अभ्यान शुरू किया सौचालयों का निर्मान शुरू किया करोणों घरों को बनाने का अभ्यान चलाया तो इन सब के मोनिटरिंग के लिए उसकी प्रगति के लिए स्पेस साइंस ने बहुत मदद की आज देश में दूर दराज के इलेके में एजुकेशन कॉम्मुनिकेशन और हेल्थ सर्विसिस पहुंचाने में स्पेस सेक्टर की बहुत बड़ी भूमिका है इन दिनों आजादी के अमृत महुत्सव के निमीत जो जिले जिले में अमृत सरोबर बन रहे हैं उसका भी टैगिंग उसके भी मॉनिटरिंग स्पेस के द्वारा ही हो रही है बिना स्पेस टेकनोलोजी के हम टेली मेडिसीन और टेली एजुकेशन की कलपणा तक नहीं कर सकते हैं स्पेस साइंस ने देश के रिसोर्सिस के अप्टिमम उडिलाजेशन में भी बहुत मदद की हैं हमारे देश के एग्रिकल्चर सेक्टर को ताकत देरे में मौसम का अनुमान लगा रहे में स्पेस सेक्टर जो मदद करता है वो देश का हर किसान जानता है आज वो देख लेता है अपने मोबाइल पर अगले सप्ता मौसम का क्या हला है देश के करोडों मच्वारों को आज नाविक सिस्टिम से जो सटिक जानकारी मिल रही है वो भी आपी ही की देन है आज जब देश में बार आती है कोई प्राकृतिक आपदा आती है भूकम पाता है तो हालात की गंबीरता का पता लगाने में आप सबसे पहले आगे आते हैं शेब साइक्लोन आता है तो हमारे सेटलाइट उसका सारा सारी टाइमिंग बताती है और लोगों की जान भी बचती है संपत्ती भी बचती है और सिरफ साइक्रोन के कांड़ जो संपत्ती बचती है उसका अगर जोड़ लगा दे तो आज पेस का जो परचा है उससे वह ज्यादा हो जाता था है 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 हमारे पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान का अधार भी स्पेश टेक्नोलोजी है और आज दुनिया भारत के गतिशक्ती प्लेटफॉर्म का अध्यान कर रही है कि प्लानिंग और मेनेजमेंट में यह प्लेटफॉर्म कितना उप्योगी हो सकता है इससे प्रोजेक्स की प्लानिंग एज्गेशन और मॉनिटरिंग में काफी मदद मिल रही है समय के साथ बढ़ता हुआ स्पेश एप्लिकेशन का यह दाइरा हमारे युवाओं के लिए ऑपर्चुनिटीज भी बढ़ा रहा है और इसलिए आज मैं एक सुझाओ भी देना चाहता हूं और मैं चाहूंगा कि आपके यहां से जो रिटाइड लोग है वे इसमें काफी मदद कर सकते हैं अब यह मत बोलिएगा कि इतनी सुव्य सुव्य मोदी जी यहां आए है और कुछ काम भी दे करके जा रहे हैं साथियों मैं चाहूंगा कि इसरो केंद्र सरकार के विविन्न मंत्राले और राज्य सरकारे मिलकर गवर्नेंस में स्पेस टेक्नलोजी पर एक नेशनल हैकेथान का आयोजन करें इस हैकेथान में जादा से जादा युवा जादा से जादा उनिवर्सिटी जादा जादा नवजवान वो शामीर हो जुड़े मुझे विश्वास हैं ये नेशनल हैकेथान हमारी गवर्नेंस को और प्रभावी बनाएगा देश वासियों को मोडन सॉलुशन्स देगा और साथियों आपके अलावा मैं अपनी युवा पीडी को एक और तास अलग से देना चाहता हूं और हुमबर्ग की दिये बिना बच्चों को काम करने कम बजा नहीं आता है आप सब जानते हैं कि भारत वो देश हैं जिसने हजारों वर्ष पुर्वही धरती के बाहर अनंत अंतरिक्ष में देखना शुरू कर दिया था हमारे हाँ सद्यों पहले अनुसंधान परंपरा के आर्यभट ब्रह्मगुप्त वरामीर और भासकराचारिय जैसे रशी मनिशी हुए थे जब धरती के आकार को लेकर ब्रह्म था तब आर्यभट ने अपने महान ग्रंत आर्यभटिय में धरती के गुलाकार होने के बारे में विस्तार से लिखा था उन्होंने एक्सिस पर पृत्वी की रोटेशन और उसकी परीगी की गणना भी लिख दी थी इसी तरह सूर्य सिधान सूर्य सिधान जैसे ग्रंतों में भी कहा गया है सर्वत्रैव मही गोले स्वस्थानम उपरिस्थितम मन्यंते खेयतो गोलस तश्यक्व उर्ध्वं ववादह अर्थात पृत्री पर कुछ लोग अपनी जगह को सबसे उपर मामते हैं लेकिन यह गोलाकार पृत्री तो आकास में स्थीत है उसमें उपर और नीचे क्या हो सकता है यह उस समय लिखा गया था यह तो मैंने सिर्फ एक श्लोग बात बताया है ऐसी अंगिनत रचनाएं हमारे पुर्वजों ने लिखी हुई है सूर्य, चंद्रमा और पृत्वी के एक दूसरे के बीच में आने से ग्रहन की जानकारी हमारे कितने ही ग्रंतों में लिखी हुई पाई जाती है पृत्वी के अलावा अन्य ग्रहों के आकार की ग्रंडाएं उनके मुवमेंट से जुड़ी जानकारी भी हमारे प्राचीन ग्रंतों में मिलती है हमने ग्रहों और ग्रहों की गति को लेकर इतना सुक्ष्म गंडाय करने की वो काबीलियत हासिल की थी कि हमारे हां सेंक्रों वर्ष आगे के पंचांग यानि केलेंडर्स बनाए जाते थे इसलिए मैं इससे जुड़ा एक टास्क अपनी नई पीड़ी को देना चाहता हूं स्कूल कॉलेज के बच्चों को देना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि भारत के सास्त्रों में जो खगोली सुत्र है उन्हें साइंटिफिकली प्रूव करने के लिए नए सिरे से उनके अध्यन के लिए नई पीड़ी आगे आएं यह हमारी विरासत के लिए भी जरूरी है और विज्ञान के लिए भी जरूरी है आज जो स्कूल के कॉलेज के उनिवर्सिटिज के स्टूडेंट्स है रिसर्कर्स है उन पर एक तरह से यह दोहरा दाईत्व है बारत के पास विज्ञान के ज्ञान का जो खजाना है वो गुलामी के लंबे कालखन में दब गया है चिप गया है आजादी के इस अम्रित काल में हमें इस खजाने को भी खंगालना है उस पर रिशर्च करनी है और दुनिया को भी बताना है कि दूसरा दाईत्व यह कि हमारी युवापीड़ी को आज के आधुनिक विज्ञान आधुनिक टेक्लालोजी को नए आयाम देने हैं समंदर की गहराईयों से लेकर आसमान की उचाई तक आसमान की उचाई से लेकर अंत्रिष की गहराई तक आपके लिए करने के लिए बहुत कुछ है आप डीप अर्थ को भी देखिए और साथ ही डीप सी को भी एक्स्प्लोर करिए आप नेक्स जनरेशन कंप्यूटर बनाईए और साथ ही जेनेटिक एंजिनेरिंग में भी अपना सिक्का जमाईए भारत में आपके लिए नई संभावनाओं के द्वार लगातार खुल रहे हैं 21 सदी के इस कालखन में जो देश साइंस और टेक्नलोजी में बढ़त बना ले जाएगा वो देश सबसे आगे बढ़ जाएगा साथियों आज बड़े बड़े एक्सपर्स कह रहे हैं कि अगले कुछ वर्षों में भारत की स्पेस इंडिस्ट्री एक बिलियन डॉलर से बढ़कर सिक्स्टीन बिलियन डॉलर की हो जाएगी सरकार भी इस बात की गंबीरता को समझते हुए स्पेस सेक्टर में लगातार रिफार्म कर रही है हमारे युवा भी कमर कसकर तयार है आपको जानकर सुखद आश्यर होगा कि पिछले चार साल में स्पेस सेक्टर में काम करने वाले स्टार्ट अप की संख्या चार से बढ़कर करीब करीब डेड़ सो हो गई हैं हम कलपना कर सकते हैं कि अनंत आकाश में कितनी अनंत संभावनाएं भारत का इंतजार कर रही हैं वैसे कुछ दिन बात एक सितंबर से माई गौव हमारे चंद्रियान मिशन को लेकर बहुत बड़ा क्वीच कंप्टेशन लॉंच करने वाला है हमारे देश के स्टूडन्स इससे भी सुरुवात कर सकते हैं मैं देश भर के स्टूडन्स से आग्रह करूंगा कि आप सभी बड़ी संख्या में इससे जुड़े मेरे परिवार जनों देश की भावी पीड़ी को आपका मारदर्शन बहुत आवश्यक है आप जो इतने सारे इंपोर्टन विशन्स पर काम कर रहे हैं वो आने वाले पीड़ी ही आगे ले जाने वाली है आप उन सभी के रोल मोडल है आपकी रिशर्च और आपकी बर्षों की तपस्या मेहनत ने साबित किया है कि आप जो ठान लेते हैं वो आप करके दिखाते हैं देश के लोगों का विश्वास आप पर है और विश्वास कमाना छोटी बात नहीं होते हैं दोस्तों आपने अपनी तपस्या से विश्वास कमाया है कि देश के लोगों का आशिरवात आप पर है इसी आशिरवात की ताकत से देश के प्रती इसी समर्पन भाव से भारत साइंस एंड टेक्लोलोजी में ग्लोबल लीडर बनेगा और मैं आपके बीच बड़े विश्वास के साथ बताता हूं इनोवेशन के हमारी यही स्पिरिट ही 2047 में विख्षित भारत के सपने को साकार करेगी इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार आप सबके दर्शन करके पावन हुआ हूँ देश्वासी गवरों से भरे हुए हैं सपने बहुत तेजी से संकल्प बन रहे हैं और आपका परिशम उन संकल्प को सिद्धी के तक ले जाने के लिए बहुत बड़ी प्रेना बन रहा है आपको जितनी बढ़ाई दूं कम है जितना अभिननन करूं कम है मेरी तरब से करोरो करोरो देश्वासियों की तरब से दुनिया भर की साइन्टिफिक कम्यूनिटी की तरब से अनेक अनेक धन्यवाद बहुत पहुत शुब काम्राएं भारत माता की भारत माता की भारत माता की धन्यवाद झाल